Hello and welcome friends, Microsoft Excel के बाद आज का ये विडियो Libra Writer का है और Libra Writer में दो shortcut keys जिनकी मदद से आप bullets and numbering insert करा सकते हैं easily capable shortcut keys और वो दोनों shortcut keys क्या हैं? आईए चलिए समझते हैं देखिए एक तो bullet and numbering आपको insert कराना है तो आप यहाँ से जाके करा सकते हैं यहाँ पर अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको bulleted list मिल जाएगी इस तरह की अगर आप इस पर click करते हैं तो इस तरह का एक bullet आजाएगा और अगर आप कोई और वाला चूज करेंगे तो कोई और वाला आ जाएगा और यहाँ पर एंटर करेंगे तो फिर आपको bullet मिल जाती है ठीक है यह तो manual तरीके से आप insert कराते है ठीक है इसके अलबर numbering भी आपको मिल जाती है ठीक है bullet अलग है numbering अलग है ठीक है तो पहले बात कर लेते हैं यहाँ से मैं F12 की प्रेस करता हूँ जैसे F12 की प्रेस किया मैंने तो यहाँ पर देख सकते है numbering insert हो चुकी है आपको क्या button प्रेस करना है function button F12 प्रेस करना है enter प्रेस किया यहाँ 2 आ गया फिर यहां कुछ लिखा, interface किया, यहां 3 आ गया, इस तरह से हम करते चले जाएंगो और यह होगा F12 की मदद से, तो numbering आप F12 से insert करा सकते हैं, ठीक है, और अगर आप shift के साथ F12 प्रेस करते हैं, तो आप देख पाएंगे कि यहां पर bullets आ रही हैं, ठीक है, तो यह लिखा मैंन फिर यहां पर आए, फिर यह लिखा, ठीक है, तो इस तरीके से आप इसकी मदद से, shift और F12 की मदद से, आसानी के साथ bullet भी insert करा पाएंगे, उमीद करता हूँ बात आपके समझ में आई होगी, अगर आपको यह वीडियो पसंद आए, तो share करें, thank you for watching this video.